Hello dear student, आज की क्लास में हम करेंगे class 6 math NCERT chapter 3 playing with number. इस चैप्टर में हम कर रहे हैं अभी divisibility rule. हमने पिछले क्लास में 2 से 6 तक का divisibility rule जाना है। आज की क्लास में हम आगे के नंबर का divisibility rule जानेंगे। तो आज का क्लास हम स्टार्ट करते हैं 7 के divisibility rule से। डिविजिबिलिटी बाय 7। इससे पहले हम लोगों ने 2 का divisibility rule जाना, 3, 4, 5 और 6 का जाना था। आज की क्लास में हम देखेंगे 7 का divisibility rule क्या है। लास्ट नंबर, तो 7 का divisibility rule क्या कहता है वो हम देखते हैं। Double the last number, last number को हमें डबल करना है and subtract this number from the remaining digit. और जो लास्ट नंबर जिसे हम डबल किए हैं उसको सब्सट्रैक्ट करना है रिमेनिंग डिजिट से। If the number is divisible by 7 then original number also divisible by 7. 7 का divisibility rule कहता है कि अगर कोई नंबर हमें दिया जाए और पूछा जाए कि ये नंबर 7 से डिविजिबल है कि नहीं, तो उसमें हमें क्या करना होगा, उस नंबर का जो लास्ट डिजिट है उसका डबल करके बाकी के डिजिट से उसे सब्सट्रैक्ट करना होगा। सब्सट्रैक्ट करने के बाद जो हमें रिजल्ट मिलता है वो हम देखेंगे कि वो नंबर 7 से डिविजिबल है या नहीं। सब्सट्रैक्ट करने के बाद वाले जो नंबर मिलेगा हमें उसको हम चेक करेंगे कि वो नंबर 7 से डिविजिबल है कि नहीं। अगर वो नंबर 7 से डिविजिबल होगा तो जो ओरिजिनल नंबर था जिसका हमने लास्ट डिजिट डबल करके उसे सब्सट्रैक्ट किया है बाकी के डिजिट से, वो भी नंबर जो होगा ओरिजिनल नंबर वो भी 7 से डिविजिबल होगा। कुछ, कुछ एग्जाम्पल के थ्रू हम देखते हैं कि 7 का divisibility rule हम कैसे चेक करेंगे। एग्जाम्पल है, ये 3 नंबर हमने 3 डिजिट का लिया है। अब हमें इसमें देखना है कि ये जो नंबर है वो 7 से डिविजिबल है कि नहीं। तो 7 का divisibility rule कहता है कि double the last number, last number क्या है, 7 है, तो इसको हमें पहले डबल करना है, इसको हमें डबल करना है। तो 7 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 14 आएगा। अब ये जो 14 है इसको जो रिमेनिंग डिजिट है उससे हमको सब्सट्रैक्ट करना है। Subtract this number from the remaining digit. तो इसको जो डबल करके आया है उसको हमें सब्सट्रैक्ट करना है रिमेनिंग डिजिट से। तो 70 माइनस 14 हम करेंगे तो 70 को अगर हम 14 से सब्सट्रैक्ट करेंगे तो हमें मिलेगा 56। अब हमें चेक करना है कि क्या 56 7 से कम्प्लीटली डिविजिबल है कि नहीं। तो अगर हम 56 को 7 से डिवाइड करें तो 7 8 जब 56 आता है, रिमाइंडर 0 आया, इसका मतलब ये जो नंबर है वो 7 से कम्प्लीटली डिविजिबल है। तो ये, ये नंबर अगर 7 से कम्प्लीटली डिविजिबल है तो ये भी नंबर जो होगा वो 7 से कम्प्लीटली डिविजिबल होगा। तो ऐसे करके हम 7 का divisibility rule चेक करते हैं। फिर हम इस नंबर में देखते हैं, इस नंबर का लास्ट डिजिट 7 है तो इसका हमें डबल करना है, तो इसका डबल हो गया 14।
अब जो ये डबल करके आया वो रिमेनिंग डिजिट से हमें सब्सट्रैक्ट करना है। तो 84 माइनस फोर्टीन क्या होगा, 70। और 70 जो होता है 7 से डिविजिबल होगा, 7 10 या 70 होता है। तो ये नंबर अगर 7 से डिविजिबल है तो इसका मतलब ये जो ओरिजिनल नंबर है ये भी 7 से डिविजिबल होगा। अब हम नेक्स्ट नंबर में चेक करते हैं। इस नंबर में लास्ट डिजिट क्या है, 4 है, तो इसका पहले हम डबल कर लेंगे। डबल करेंगे तो इसका आया 8। अब 8 को बाकी के डिजिट से हम सब्सट्रैक्ट करेंगे। तो 36 को अगर हम 8 से सब्सट्रैक्ट किए तो ये क्या आया, 28। अब चेक करेंगे कि ये जो नंबर है क्या 7 से डिविजिबल है कि नहीं है। तो 7 4 जा आता है 28, 7 4 जा 28 आता है। इसका मतलब ये नंबर जो है वो 7 से कम्प्लीटली डिविजिबल है, 7 से कम्प्लीटली डिविजिबल है। तो इसका मतलब इस ये जो ओरिजिनल नंबर है ये भी जो है 7 से कम्प्लीटली डिविजिबल है। तो ऐसे करके हम 7 का divisibility rule चेक करेंगे। तो 7 की divisibility rule में हमने जाना कि अगर कोई नंबर हमें दिया हो तो हम ये, ये चेक करना हो कि ये 7 से डिविजिबल है कि नहीं। तो उसके लिए सबसे पहले हम उस नंबर का लास्ट डिजिट जो होगा उसको डबल कर देंगे और डबल करके जो हमें मिला उसको हम जो बाकी के डिजिट है उससे सब्सट्रैक्ट कर देंगे। सब्सट्रैक्ट करने के बाद जो नंबर आया उसको हम चेक करेंगे कि ये नंबर 7 से डिविजिबल है कि नहीं है। अगर वो नंबर 7 से डिविजिबल होगा, मतलब रिमाइंडर अगर 0 आए 7 से डिवाइड करने पे, तो इसका मतलब जो ओरिजिनल नंबर है वो भी 7 से डिविजिबल है। अगर रिमाइंडर 0 नहीं आए उसका मतलब वो नंबर 7 से डिविजिबल नहीं है। यही है 7 का divisibility rule. अब हम देखेंगे 8 का divisibility rule. 8 का divisibility rule हम देखते हैं, last 3 digits must be divisible by 8। 8 का divisibility rule कहता है कि अगर किसी नंबर का लास्ट 3 डिजिट डिविजिबल होगा 8 से, तो उसका मतलब वो पूरे जो नंबर है वो भी डिविजिबल होगा 8 से। अगर हमें 3 डिजिट से कम का नंबर दिया हो, जैसे 64, 16, ये सब नंबर को हम 8 से डिवाइड करके चेक कर सकते हैं। उसके लिए हमें कोई रूल का ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये नंबर ऐसे ही छोटा नंबर है, इसको हम डिवाइड करके भी चेक कर सकते हैं। अगर 3 डिजिट या 3 डिजिट से बड़े नंबर हमें दिया जाए तो उसमें हम चेक करेंगे, जैसे कोई नंबर है 8 3 5 1 2, नंबर है 5 डिजिट का, इसमें हमें चेक करना है कि ये 8 से डिविजिबल है कि नहीं। तो हम ये पूरे नंबर में डिवाइड 8 को नहीं करेंगे, हम बस 3 डिजिट लास्ट का 3 डिजिट को चेक करेंगे कि ये 8 से डिविजिबल है कि नहीं। अगर कोई नंबर 3 डिजिट या 3 डिजिट से कम के हो तो हम डायरेक्ट उस नंबर को 8 से डिवाइड करके चेक कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई नंबर हमें 3 डिजिट से बड़े डिजिट के हो, जैसे ये 5 डिजिट का है, तो उसके लिए हम उसके लास्ट 3 डिजिट को 8 से डिवाइड करके चेक कर लेंगे। जबकि जो 2 डिजिट है या 3 डिजिट का कोई नंबर है तो उसको हम डायरेक्ट 8 से डिवाइड करेंगे। लेकिन इसमें हमें 5 डिजिट का नंबर दिया गया है तो हम इसके लास्ट 3 डिजिट को 8 से डिवाइड करेंगे। तो ये नंबर है 5 1 2, अगर हम इसको 8 से डिवाइड किए तो 8 6 जा 48, 11 से हम 8 सब्सट्रैक्ट करेंगे तो 3 होगा और ये 0 होगा और 2, फिर 8 4 जा 32 होगा, तो इसका रिमाइंडर आया 0। तो इसका मतलब ये नंबर 8 से डिविजिबल है। अगर कोई और नंबर हम लेके चेक करते हैं कि वो नंबर 8 से डिविजिबल है कि नहीं, 3 डिजिट से बड़ा नंबर हम लेंगे। ये नंबर हमने लिया है और इसमें हमें चेक करना है कि ये नंबर 8 से डिविजिबल है कि नहीं, तो उसके लिए हमें लास्ट का बस 3 डिजिट को डिवाइड करना है। ये पूरे नंबर को हमें 8 से डिवाइड करने की ज़रूरत नहीं है। Divisibility rule में हमें अगर 3 डिजिट से ज़्यादा डिजिट वाले नंबर मिले तो हम उसके लास्ट के 3 डिजिट चेक करेंगे। तो 8 का divisibility rule हमें ऐसे चेक करना है, लास्ट के 3 डिजिट को हम 8 से डिवाइड करेंगे तो 8 वन जा 8 आया, यहाँ पे 6 आया, 0 से होगा 6, 0 6 4, 8 8 जा 64, तो इसमें भी रिमाइंडर 0 आया। इसका मतलब ये नंबर भी 8 से कम्प्लीटली डिविजिबल है। तो ऐसे करके हम 8 का divisibility rule चेक कर सकते हैं। तो हमने 8 की divisibility rule में जाना कि अगर नंबर 3 डिजिट से बड़ा हो तो उसमें हमें 8 का divisibility rule उसके लास्ट 3 डिजिट को 8 से डिवाइड करके चेक कर सकते हैं। अगर नंबर 3 डिजिट का हो या 3 डिजिट से कम डिजिट का हो तो हम डायरेक्ट उस नंबर को 8 से डिवाइड करके चेक कर सकते हैं। अगर 3 डिजिट से बड़ा नंबर हो तो उसके लास्ट 3 डिजिट को हम 8 से डिवाइड करेंगे। अगर वो लास्ट 3 डिजिट 8 से डिविजिबल होगा तो इसका मतलब ये पूरे नंबर जो है वो 8 से डिविजिबल है। अगर लास्ट 3 डिजिट ही 8 से डिविजिबल ना हो, रिमाइंडर 0 ना आए, तो इसका मतलब ये पूरे नंबर भी 8 से डिविजिबल नहीं है। ये था 8 का divisibility rule. अब हम जानेंगे 9 का divisibility rule. If the sum of, of a number divisible by 9, the number is 9 का divisibility rule कहता है if the sum of digits of a number is divisible by 9, किसी भी नंबर के सभी डिजिट का सम अगर 9 से डिविजिबल हो then the number is also divisible by 9। तो वो नंबर जो होगा जिसका हम सभी डिजिट का सम निकाले हैं वो अगर 9 से डिविजिबल हो तो वो नंबर भी 9 से डिविजिबल होगा। कुछ एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते हैं। 3 और 9 की जो divisibility rule है वो सेम है। जैसे 3 की divisibility rule में हमने जाना कि अगर 3 से वही नंबर डिविजिबल होगा जब उसके सभी डिजिट का सम 3 से डिविजिबल हो। वैसे ही 9 का भी divisibility rule कहता है कि अगर कोई नंबर दिया गया है तो उसके सभी डिजिट का सम अगर 9 से डिविजिबल है तो वो नंबर भी 9 से डिविजिबल होगा। ये 3 और 9 का divisibility rule सेम है। 3 में 3 से डिविजिबल होना चाहिए और 9 में उसके सभी डिजिट का सम 9 से डिविजिबल होना चाहिए। तो कुछ एग्जाम्पल हम लेते हैं।
ये थ्री नंबर लिया है हमने, हमें चेक करना है कि ये नंबर में से कौन सा नंबर नाइन से डिविजिबल है और कौन सा नाइन से डिविजिबल नहीं है। तो नाइन से डिविजिबल होने के लिए इस नंबर के सभी डिजिट का सम को नाइन से डिविजिबल होना चाहिए। तो इस नंबर के सभी डिजिट का हम सम निकालते हैं, seven plus three plus six plus four plus nine, seven three ten हो गया, सिक्स प्लस फोर भी टेन हो गया और ये हो गया नाइन। अब हम देखते हैं इस दोनों का सम, तो ये हुआ ट्वेंटी नाइन। अब देखेंगे कि क्या ट्वेंटी नाइन जो है वो नाइन से डिविजिबल है। तो ट्वेंटी नाइन को अगर हम नाइन से डिवाइड करेंगे तो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन आया, रिमाइंडर आया टू। इसका मतलब नाइन जो है वो ट्वेंटी नाइन जो है वो नाइन से डिविजिबल नहीं है। तो ये जो नंबर है वो नाइन से डिविजिबल नहीं है, तो इसका मतलब ये जो पूरे नंबर है ये भी नाइन से डिविजिबल नहीं है। अब हम इस नंबर में देखते हैं, इस नंबर में ये सभी डिजिट का सम हम अगर निकालेंगे तो five plus four plus six plus two plus four, five और फोर नाइन, सिक्स और टू एट और फोर ट्वेल्व, ट्वेंटी वन आया इसका सम। तो ट्वेंटी वन क्या नाइन से डिविजिबल है? अगर नाइन से इसको डिवाइड करेंगे तो ये नाइन से कम्प्लीटली डिविजिबल नहीं होगा। ट्वेंटी वन को अगर हम नाइन से डिवाइड करेंगे, नाइन टू जा एटीन, एलेवन में से टू गया थ्री, इसका रिमाइंडर आया थ्री। तो इसका मतलब ट्वेंटी वन जो है वो नाइन से कम्प्लीटली डिविजिबल नहीं है। तो ये भी नंबर जो है वो नाइन से डिविजिबल नहीं आया, इसका मतलब जो ओरिजिनल नंबर है वो भी नाइन से डिविजिबल नहीं है। अब नेक्स्ट नंबर है, अब इसका हम सभी डिजिट का सम निकालते हैं और चेक करते हैं कि ये नंबर नाइन से डिविजिबल है कि नहीं। Five plus two plus eight plus three, तो फाइव प्लस थ्री एट और एट प्लस टू टेन, तो ये हो गया एट प्लस टेन एटीन। तो एटीन क्या नाइन से डिविजिबल है या नहीं है? तो नाइन टू जा एटीन होता है, तो इसका मतलब ये नंबर नाइन से डिविजिबल है। ये नंबर अगर नाइन से डिविजिबल है तो ये ओरिजिनल नंबर भी नाइन से डिविजिबल होगा। कोई और नंबर लेते हैं हम फोर सिक्स जीरो एट, ये नंबर नाइन से डिविजिबल है कि नहीं उसके लिए हम इसके सभी डिजिट का सम निकालेंगे। तो इसके सभी डिजिट का सम होगा four plus six plus eight, ये हो गया टेन और ये हो गया एट, इसका भी सम एटीन आया। तो इसका मतलब ये एटीन जो है वो नाइन से डिविजिबल है, तो ये नंबर भी नाइन से डिविजिबल होगा। ये एटीन नाइन से डिविजिबल है, नाइन टू जा एटीन होता है, तो ये जो नंबर है ओरिजिनल वो भी नाइन से डिविजिबल होगा। तो नाइन की divisibility rule में हमने जाना कि अगर नंबर दिया हो और हमें पूछा जाए कि ये नंबर नाइन से डिविजिबल है कि नहीं, तो उसके लिए उस नंबर को नाइन से डिवाइड करने की जरूरत नहीं है। उस नंबर के सभी डिजिट के सम को अगर हम नाइन से डिवाइड कर लेते हैं और अगर वो नंबर नाइन से डिविजिबल है तो ओरिजिनल नंबर भी नाइन से डिविजिबल होगा। अगर उसके सभी डिजिट का सम नाइन से डिविजिबल नहीं है तो उसका मतलब वो नंबर नाइन से डिविजिबल नहीं होगा। नेक्स्ट हम देखेंगे टेन का divisibility rule. Last digit of number must be zero. Ten का divisibility rule कहता है कि अगर कोई नंबर के लास्ट डिजिट जीरो है तो उसका मतलब वो नंबर टेन से डिविजिबल है। जैसे फाइव की divisibility rule में हमने देखा था कि अगर कोई नंबर का लास्ट डिजिट या तो जीरो हो या तो फाइव हो तो वो नंबर फाइव से कंप्लीटली डिविजिबल होगा। वैसे ही टेन का divisibility rule कहता है कि अगर किसी भी नंबर का लास्ट डिजिट जो है वो जीरो है तो वो नंबर टेन से डिविजिबल होगा। जैसे कुछ एग्जाम्पल के थ्रू हम देखते हैं, eight five four five zero ये नंबर है एक, और एक नंबर ये है three four five five eight. अगर हमें ये दोनों नंबर में पूछा जाए कि कौन सा नंबर टेन से डिविजिबल है तो हम नंबर का लास्ट डिजिट देखेंगे। इस नंबर का लास्ट डिजिट जीरो है तो इसका मतलब ये नंबर जो है वो टेन से डिविजिबल है। इस नंबर का लास्ट डिजिट एट है तो इसका मतलब ये नंबर टेन से डिविजिबल नहीं है। तो हमें बस लास्ट डिजिट देखना है तो हम पता लगा सकते हैं कि नंबर टेन से डिविजिबल है या नहीं है। अब हम नेक्स्ट देखेंगे इलेवन का divisibility rule. इलेवन का divisibility rule कहता है difference of sum of number at odd place, और किसी भी नंबर के ऑड प्लेस का जो नंबर है उसके सम का और sum of number at the even place. हमें नंबर दिया जाए तो हम उस नंबर के ऑड प्लेस का जो नंबर है उसका सम निकालेंगे और इवन प्लेस के नंबर का सम निकाल के उस दोनों प्लेस के नंबर के सम को हम डिफरेंस करेंगे तो वो जो डिफरेंस का जो रिजल्ट आएगा वो डिविजिबल होना चाहिए एलेवन से। तो इसका मतलब वो नंबर भी डिविजिबल होगा एलेवन से। इसमें नंबर के प्लेस का सम करना है, दोनों प्लेस का इवन और ऑड प्लेस के नंबर का सम करके उसको सब्सट्रैक्ट कर देना है। सब्सट्रैक्ट करने के बाद जो अगर रिजल्ट जीरो आए या अगर कोई और नंबर आए जो इलेवन से डिविजिबल हो तो उसका मतलब जो ओरिजिनल नंबर है वो भी इलेवन से डिविजिबल होगा। जैसे एग्जाम्पल के थ्रू हम जानते हैं, इसके इवन प्लेस के जो नंबर है, जैसे इसको अगर हम नंबरिंग करें, ये वन है, टू है, थ्री है और फोर है, तो ये वन जो है ऑड है और थ्री भी ऑड है। इस दोनों के प्लेस पे जो नंबर है उसको हम सम करेंगे तो थ्री प्लस वन हो जाएगा फोर। ये हो गया ऑड प्लेस का। अगर हम इवन प्लेस का नंबर को अगर सम करते हैं तो ये टू और फोर जो है वो इवन प्लेस है, तो टू प्लेस पे क्या है थ्री है और फोर प्लेस पे वन है, तो इवन प्लेस का नंबर क्या हो गया फोर है, तो इसके इवन प्लेस पे कौन कौन सा नंबर है थ्री प्लस वन, तो ये आया फोर। अब इस दोनों प्लेस के नंबर को हम सब्सट्रैक्ट करेंगे तो फोर माइनस फोर आ गया जीरो। तो अगर सब्सट्रैक्ट करने के बाद रिजल्ट जीरो आए या कोई और नंबर आए जो एलेवन से डिविजिबल है तो इसका मतलब ये जो नंबर है ओरिजिनल ये भी है एलेवन से डिविजिबल होगा। कोई और नंबर हम लेते हैं सिक्स वन एट जीरो नाइन, ये नंबर को हमें चेक करना है कि ये इलेवन से डिविजिबल है कि नहीं। तो सबसे पहले इसके ऑड प्लेस के नंबर को हम सम करेंगे तो ये वन है, टू, थ्री, फोर और फाइव, तो ऑड प्लेस पे सिक्स आया, फिर एट आया और नाइन आया। तो इस तीनों नंबर का हमें सम निकालना है तो six plus eight plus nine, तो इसका सम आएगा फोर्टीन प्लस नाइन ट्वेंटी थ्री। ये हो गया ट्वेंटी थ्री, ये ऑड प्लेस का हो गया ट्वेंटी थ्री। अब हम इवन प्लेस पे देखते हैं तो इवन प्लेस पे नंबर है वन और जीरो, तो इसका सम निकाल लेते हैं, वन प्लस जीरो आएगा वन। तो इवन प्लेस के नंबर का सम आया वन, इवन प्लेस पे है ये, और ये ऑड है और ये इवन है। तो ऑड प्लेस पे 23 आया और इवन प्लेस का जो नंबर का सम आया ये 1 आया। अब इस दोनों नंबर के सम को हम सब्सट्रैक्ट करेंगे तो जो नंबर आएगा वो या तो 0 होना चाहिए या तो 11 से डिविजिबल होना चाहिए। तो इसको सब्सट्रैक्ट करने के बाद जो नंबर आया वो 22 आया। तो 22 जो है वो 11 से डिविजिबल है, 11 टू जा 22 होता है। तो ये नंबर अगर 11 से डिविजिबल है तो इसका मतलब ये जो ओरिजिनल नंबर है six eight six one eight nine zero nine, ये भी जो है वो 11 से डिविजिबल होगा। तो हमने 11 के divisibility rule में जाना कि अगर कोई नंबर दिया गया है और उसमें पूछा जाए कि ये नंबर 11 से डिविजिबल है कि नहीं, तो उस नंबर के इवन प्लेस पे जो नंबर है और ऑड प्लेस पे जो नंबर है उसके सम का डिफरेंस या तो 0 हो या तो वो 11 से डिविजिबल हो, तो हम जानेंगे कि ये नंबर 11 से डिविजिबल है। अगर वो नंबर का जो सम के डिफरेंस है वो 11 से डिविजिबल नहीं है तो इसका मतलब वो नंबर 11 से डिविजिबल नहीं है। तो आज की क्लास में हमने 7, 8, 9, 10 और 11 का divisibility rule जाना है।